दोस्तों, काफ़ी दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी स्टूडेंट्स की कि Civil Procedure Code के कॉन्टेक्स्ट में कोई ऐसी सीरीज बनाएं जिसमें कि प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस को हम इजीली सॉल्व कर सकें और जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो उनको भी प्लीज़ कंसिडर कर लें। तो इस कॉन्टेक्स्ट में एक छोटी सी सीरीज़ इन दिनों में हम लोग चला रहे हैं जिसमें हम Civil Procedure Code के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि स्पेशली प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे। मैं हूं rakesh kapoor और आप देख रहे हैं judicial competition times की वीडियो सेशंस। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। इससे पहले अगर आपने मेरे YouTube Channel पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाए। और वो सभी लोग जो लोग judiciary की तैयारी कर रहे हैं मेरी website judicialcompetitiontimes dot in पर विजिट करके online coaching classrooms, online mock test, model papers, previous papers को भी एनरोल कर सकते हैं। तो चलो आज आते हैं मुद्दे की बात पर। मेरे पास एक क्वेश्चन है जो कि CPC से रिलेटेड है और ये क्वेश्चन प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन है। तो चलो बिना देरी किए देखते हैं कि क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, स्क्रीन पर देखिए सभी लोग ताकि आपको क्वेश्चन अच्छे समझ में आ जाए। क्वेश्चन सिंपल है, ए एक सूट बी के अगेंस्ट लेकर आता है एक हज़ार रुपये के लिए और वो कहता है कि बी ने ये पैसा मेरा लौटाया नहीं है, मैंने इसको पैसे दिया था। बी कहता है भाई साहब ऐसा है कि आपने मुझे हज़ार रुपये दिया था लेकिन मैंने भी आपको आठ सौ रुपये दिए थे जो कि आपने मुझे नहीं लौटाए। अब कोर्ट ए के फेवर में एक डिक्री पास कर देती है। ए ये सोचता है कि अगर मैं इसे आठ सौ रुपये दे दूं और मुझे इससे लेने हैं अब एक हज़ार रुपये एज पर डिक्री, तो मुझे मिलेगा क्या, बस दो सौ रुपये। भाई one thousand minus eight hundred rupees, यानी कि बड़े अमाउंट में से छोटे अमाउंट को माइनस करके जिसे हम सेट ऑफ कहते हैं, वो अमाउंट जो बचेगा वही तो जिसके पास फालतू पैसा आ रहा होगा जिसके फेवर में, वो रिकवर कर पाएगा। यानी कि ए ज़्यादा ज़्यादा दो सौ रुपये यहाँ पर रिकवर कर पाएगा बी से। अब ए ये सोचता है कि यार एक काम करता हूँ, मैं ये डिक्री सी के फेवर में ट्रांसफ़र कर देता हूँ एक हज़ार रुपये की। अब जब मेरे पास कुछ होगा ही नहीं डिक्री को सेट ऑफ करने के लिए, तो बी सेट ऑफ करेगा क्या? बी मेरे से ये आठ सौ रुपये रिकवर नहीं कर, रिकवर नहीं कर पाएगा और मैं एक हज़ार रुपया बी से रिकवर कर लूँगा। अब आप कोर्ट हैं, ये मैटर आपके सामने आया है, आप इस मैटर को कैसे रिजॉल्व करेंगे? सोचिए एक मिनट के लिए और मुझे बताइए। अच्छा चलो एक काम करो, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि आप इस मैटर को कैसे सॉल्व करोगे। और ये सबसे पहले बताओ कि इसमें क्या कोई पर्टिकुलर section है हमारे पास CPC का जो इसमें इन्वोक होगा। देखो अब प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन को सॉल्व करने के हमारे पास कुछ मल्टीपल टाइप के तरीके होते हैं। जैसे कि अगर मान लो ये क्वेश्चन पर्टिकुलरली किसी section से रिलेटेड है और हमें किसी क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने के लिए कोई लैंडमार्क जजमेंट का रिक्वायरमेंट नहीं है तो वहाँ पर आपको जजमेंट लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपका पूरा क्वेश्चन उसी section से रिजॉल्व हो रहा है। लेकिन अगर कुछ ऐसा है जो सिर्फ section से रिजॉल्व नहीं हो रहा और आपको किसी जजमेंट की भी रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ पर हमें उस प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जजमेंट को भी लिखना चाहिए। अब मेरे पास जो क्वेश्चन है वो पर्टिकुलरली section नंबर 49 से रिलेटेड है और यहाँ पर मुझे किसी भी जजमेंट की अलग से रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अगर आप लिखना चाहते हो तो लिख लो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमें कम से कम बेयर section तो पता ही होना चाहिए कि इसमें कौन सा section लगेगा। तो चलो section हमारा लगेगा यहाँ section 49। अब section 49 लगेगा कैसे, इसके लिए हमें section 49 को समझना पड़ेगा। तो मैं आपको section 49 क्या कहता है पहले ये समझा देता हूँ। देखो स्क्रीन पर देखो, section 49 बात करता है ट्रांसफरी के बारे में। ट्रांसफरी का मतलब होता है कि मान लो हमारे पास तीन लोग हैं, ए, बी और सी। ए ने एक मुकदमा लेकर आया बी के अगेंस्ट, से फॉर एग्जांपल 1000 रुपीज़ का, जैसे कि हमारे वाले केस में हो रहा था, और ए के फेवर में डिक्री आ गई। ठीक है, अब ए ने अगर ये डिक्री जो ए के फेवर में आई है उसने इसको ट्रांसफर कर दिया सी के फेवर में, तो सी बन गया ट्रांसफरी। ए को ए क्या बन गया, ट्रांसफरर, ट्रांसफरर, और बी क्या, सी क्या बन गया, ट्रांसफरी। ठीक है, तो सी के पास वही राइट्स आ गए जो कि ए के राइट्स हैं। सी अब बी के अगेंस्ट उस डिक्री को ऐसे ही एग्जीक्यूट कर सकता है जैसे कि ए कर सकता था, यानी कि सी ए के शूज में आ गया। ठीक है, इतनी सी बात। अब इतनी बात समझने के बाद अब हम आगे section नंबर 49 को देखते हैं कि इसमें क्या लिखा है। यहां पर वो कहते हैं every transferee of the decree, यानी कि हर डिक्री का जो भी ट्रांसफरी है, shall hold the same subject to equities if any, यानी कि कोई भी ट्रांसफरी उस सब्जेक्ट मैटर के कॉन्टेक्स्ट में सेम इक्विटी को होल्ड करेगा which the judgment debtor might have enforced against the original decree holder. अगर आप खाली section को पढ़ोगे तो हो सकता है आपको पूरी तरह से इसका मीनिंग समझ में ना आए। तो मैं ये आपको समझा देता हूँ कि कहना क्या चाहता है। वो ये कह रहे हैं कि मान लो हमारे पास तीन लोग हैं, एक डिक्री होल्डर है, एक जजमेंट डेटर है और एक ट्रांसफरी है। अभी जो ट्रांसफरी है इसकी लायबिलिटी जजमेंट डेटर के टुवर्ड्स वैसे ही होगी जैसे कि डिक्री होल्डर की होती। डिक्री होल्डर की जो लायबिलिटी है वही लायबिलिटी ट्रांसफर की भी होगी, ट्रांसफरी की भी होगी टुवर्ड्स जजमेंट डेटर, दोनों क्योंकि सेम शूज में आ रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि सर एक बात समझ में नहीं आई, जजमेंट डेटर की तो मान लिया कि लायबिलिटी है क्योंकि उसके खिलाफ कोई डिक्री आ रही है, लेकिन डिक्री होल्डर की क्या लायबिलिटी है? अब देखो हमारा जो पिछला वाला केस है जिसमें हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, एक सेकंड रुकिए, जिसमें हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, हाँ ये वाला, यहाँ पर हम डिस्कशन कर रहे थे कि सी हमारा ट्रांसफर है, और ए ने इसको डिफ्रॉड करने के लिए, बी को डिफ्रॉड करने के लिए डिक्री जो है वो सी के फेवर में ट्रांसफर कर दी थी, ये किया था ना। अब अगर बी अपने अमाउंट को सेट ऑफ कर सकता था ए के खिलाफ, तो ये बी सी के खिलाफ भी उस अमाउंट को सेट ऑफ कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर बी उसी इक्विटीज के अगेंस्ट, सी के अगेंस्ट भी अपनी डिक्री को, अपने जो क्लेम है उसको इन्फोर्स कर सकता है। तो यहाँ पर ए ये नहीं कह सकता कि देखो भाई साहब मैंने तो अमाउंट जो है वो सी को ट्रांसफर कर दिया है through in the form of a decree, अब मेरे पास तो कोई डिक्री है नहीं, इसलिए एग्जीक्यूशन करने के लिए आपके पास, मेरे पास सेट ऑफ करने के लिए कुछ भी नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता। बी इस अमाउंट को जो कि आठ सौ रुपये था, जो वो ए के अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकता था, वो सी के अगेंस्ट भी सेट ऑफ कर सकता है। तो यही इसका सोल्यूशन है। तो इस आंसर को आप अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हो, हालांकि ये बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन है। ऐसा नहीं होता कि मेंस में आपको लंबे लंबे आंसर ही लिखने हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप देखो टू द पॉइंट लिखो, जितना रिक्वायरमेंट है, अगर जो क्वेश्चन की नीड है उसके हिसाब से ही आपको लिखना है। तो आज के इस प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन में सिर्फ इतना ही है। जल्दी ही आपसे मुलाकात कर लेंगे नए सेशन के साथ और एक नए प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए आप मुझे परमिट कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।